दोस्तों एक दौर ऐसा भी था जब रवीना टंडन बॉलिवुट की टॉप आक्ट्रूसेज में शुमार थी लेकिन काफी लंबे समय से रवीना टंडन बॉलिवुट से दूर है और अपने परिवार के साथ समय बिताना पसंद करती है दोस्तों आप सभी रवीना टंडन को तो अच्छी तरह से जानते हैं लेकिन क्या आप उनकी बेटी को जानते हैं वो क्या करती हैं और कैसी दिखती हैं अगर आप रवीना टंडन की बेटी को देखेंगे तो वाकई आप भी उनके दिवाने हो जाएंगे तो चलिए दोस्तों जानते हैं रवीना टंडन की बेटी के बारे में अगर आप भी यही सब बातें जानना चाहते हैं तो आप हमारी विडियो को एंड तक देखें साथ ही रवीना टंडन के शांदार अभिने के लिए आप हमारी इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें दोस्तों रवीना टंडन ने यू तो बॉलिवर्ड की सूपर हिट फिल्में पत्थर के फूल, दिलवाले, लादला और महरा जैसी फिल्मों में काम किया है तो वही रवीना टंडन एक समय पर बॉलिवर्ड की मशूर आक्ट्रियस भी हुआ करती थी हम आपको बता दें कि रवीना ने 1990 में बिना शादी किये दो बेटियों को गोद लिया था जिनका नाम पूजा और छाया टंडन रखा गया था और फिल्हाल इन दोनों की शादी भी हो चुकी है और आज ये दोनों अपनी शादी शुदा लाइफ में बहुत ही ज्यादा खुश हैं इसी के साथ रवीना टंडन ने साल 2004 में अनिल थडानी से शादी कर ली थी जिन से उनके दो बच्चे हुए जिन में से बेटे का नाम रणवीर थडानी और बेटी का नाम राशा थडानी है बात की जाए इनकी रियल बेटी यानि की राशा की तो इनकी बेटी दिखने में काफी ज्यादा खूपसूरत और स्टाइलिश नजर आती है खुबसूरती के मामले में ये अपनी मा यानि की रवीना टंडन से भी दो कदम आगे निकल चुकी है और ये सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा आक्टिव रहती है पर फिरहाल ये अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे रही है जिसकी वजह से ये अभी बॉलिवुट में कदम नहीं रखना चाहती लेकिन आए दिन इनकी सोशल मीडिया पर विडियोज वाइरल होती रहती है जिनको इनके फैंस काफी ज्यादा पसंद करते है तो दोस्तों आप सभी को रवीना टंडन की रेल बेटी यानी की राशा थदानी कैसी लगी आप हमें कॉमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं साथ ही बॉलिवुट से जुड़ी और भी खबरों के बारे में जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें